रोहित से पहले सूर्या ने पकड़ी वर्ल्ड कप की ट्रॉफी, एक कैच ने बदला माहौल। आखिरी ओवर का रोमांच देख थमी सांसें, पांड्या ने छीना अफ्रीकियों से गेम। bumrah की जादुई गेंद और अर्शदीप के असरदार ओवर ने ट्रॉफी जिताया। एक जीत और करोड़ों हिंदुस्तानी निशब्द, करोड़ों हिंदुस्तानियों के आंखों में जीत के आंसू थे। फील्ड पे रोहित आखिरी गेंद के बाद लेट चुके थे। पूरी टीम ने उन्हें जागकर उठाया, गले लगाया। विराट कोहली से लेकर हार्दिक पांड्या तक की आंखों से आंसू निकल रहे थे, क्योंकि ये जीत उन आंसुओं की कीमत पर मिली थी जो मैच के बीच न जाने कितनी बार बहे। एक वक्त ऐसा था जब axar patel ने 24 रन लुटाकर आधा मैच हरवा चुके थे। खुद पवेलियन में बैठे कोच राहुल द्रविड़ भी शायद उम्मीद हार चुके थे, लेकिन रोहित ने ये उम्मीद नहीं छोड़ी। उन्हें अपने खिलाड़ियों पे भरोसा था और उसके बाद जो हुआ वो वाकई इतिहास था, चमत्कार था या फिर भगवान का आशीर्वाद था। सोलहवें ओवर में bumrah ने अफ्रीकी खिलाड़ियों को कोई जल्दबाजी नहीं करने दी। उसके बाद जो हुआ वो इतिहास बन गया। अर्शदीप ने अपने ओवर में तेजी से बढ़ रहे अफ्रीकियों पर शिकंजा कसा और उसके बाद आखिरी ओवर में पांड्या ने जो कमाल किया उसे सदियों तक याद रखा जाएगा। आखिरी ओवर में ठीक पहले हार्दिक पांड्या को रोहित काफी देर तक समझाते हैं, उन्हें बताते हैं कि कहां गेंद डालनी है। उसके बाद पहली गेंद लेकर हार्दिक आते हैं, अफ्रीकी टीम के मंझे हुए खिलाड़ी मिलर को चलता कर देते हैं और ये कैच लेते हैं Surya Kumar Yadav, जो उनकी जिंदगी का सबसे बड़ा कैच था। ऐसा कैच शायद सूर्या ने पहले कभी ना लिया होगा, ना आगे कभी ले पाएंगे। Surya Kumar Yadav बाउंड्री के पास खड़े थे, मिलर ने बहुत लंबा शॉट जड़ा, पहले सूर्या ने उसे कैच किया, दौड़ते दौड़ते बाउंड्री के पार हो गए, लेकिन उससे पहले ही गेंद को बाउंड्री के इस पार फेंक दिया था। वो एक फीट कूदे और वापस से उस कैच को पकड़ के मिलर को चलता किया। कैच इतना अद्भुत था कि खुद मिलर को भरोसा नहीं हो रहा था, वो आउट हो चुके थे। इंडिया की सांसें थम चुकी थी और अफ्रीकी टीम वहीं से ये मुकाबला हार गई। उसके बाद सात रनों से अफ्रीकी टीम को भारत ने हरा दिया। एक वक्त वो था जब साल 2023 में हम वर्ल्ड कप हारे तो पूरा देश रोहित के साथ था, कह रहा था यही वो कप्तान है जो अच्छा खेला है, टीम ने अच्छा खेला, किस्मत साथ नहीं दी थी, लेकिन एक बार रोहित अपनी टीम के साथ वर्ल्ड कप लेकर आएगा। लेकिन इस बार ये कहने का मन किसी का नहीं था। रोहित भी ये बात जानते थे कि अगर ये वर्ल्ड कप नहीं जीते तो क्या जीतेंगे। कोहली ने जो लाज बचाई वो कोई और नहीं बचा सकता। अर्शदीप उन्नीसवें ओवर के नाम से पहले से बदनाम थे, पर रोहित ने अर्शदीप पर इस बार उन्नीसवें ओवर में भरोसा जताया और अर्शदीप ने जिस तरह से टीम इंडिया के लिए शानदार बॉलिंग की उसे लंबे वक्त तक याद रखा जाएगा।
bumrah की बॉलिंग अर्शदीप को उन्नीसवें ओवर और हार्दिक पांड्या के बीसवें ओवर की पहली गेंद टीम इंडिया के लिए सबसे लकी रही। टीम इंडिया के लिए ये मौका ऐसा है जहां जश्न मनाने में जीत के आंसू आंखों में आ रहे हैं। कोई भी खिलाड़ी जश्न मनाने से पहले रो रहा है क्योंकि उसे पता है सत्रह सालों का इंतजार कितना बड़ा होता है। हालांकि इधर टीम इंडिया जश्न मना रही है तो उधर अफ्रीकी टीम पर कई तरह के सवाल खड़े होने लगे। उनके टॉप ऑर्डर ने जो काम किया उसे मिडिल ऑर्डर जीत तक नहीं लेकर जा पाया, जिसके बाद कई लोग कहने लगे कि चोकर्स टीम चोकर्स ही रह गई। फाइनल में पहुंचने से क्या होता है, जीत तो नहीं पाई। कहते हैं टीम इंडिया के सामने खड़ी हो तो बड़े से बड़े विजेताओं की घिग्गी बन जाती है। अफ्रीकी टीम ने शुरुआत में जैसा खेल दिखाया उसे देखकर कोई नहीं कह सकता कि ये चोकर्स है, पर अंत में हमने अपने शानदार खेल के दम पर मुकाबला जीत लिया और इस जीत की एक बधाई तो बनती है।